Hello everyone, we are discussing a very important topic और आप जानते ही हैं आपका एग्जामिनेशन कोई भी हो, CurrentAffairs कितना ज़्यादा ज़रूरी है। आज के टॉपिक को लेकर हम लोग CurrentAffairs के टॉपिक को लेकर हम डिस्कस करेंगे ऑल इज नॉट वेल, यानी कि हमारे जो हीरो हैं, जो आपने थ्री इडियट में भी देखे होंगे, जो सोनम वांगचुक का कैरेक्टर था, जो हम लोगों ने देखा आमिर खान ने निभाया था, उनके और सरकार के बीच में कुछ चल रहा है, ठीक है। तो चलिए उसी के बारे में आज डिस्कस करते हैं, वो सारी चीजें क्या है, क्या हो रहा है, फटाफट देखते हैं। तो अगर देखिए ऑल इज नॉट वेल, तो ये आजकल बहुत ट्रेंड में है। क्यों है ये ट्रेंड में? आखिर सोनम वांगचुक और सेंटर के बीच में क्या खटपट चल रही है, इसी बात को और अच्छे से हम समझेंगे। सोनम वांगचुक जो है वो है कौन और क्या वो नरेंद्र मोदी के खिलाफ है? तो ऐसा तो नहीं लगता। तो फिर लद्दाख इज डाइंग, ये जो है ये टॉपिक इतना ज्यादा क्यों ट्रेंड में है, ये वीडियोस इतने ज्यादा क्यों ट्रेंड में है, उससे पहले जानेंगे who is Sonam Wangchuk. Sonam Wangchuk एक ऐसे इनोवेटर हैं जो लद्दाख स्टेट के हैं, लेकिन उन्होंने इतने सारे इनोवेशंस किए हैं जो पूरे भारत के लिए गौरव की बात है, जिसमें इस तरह के सोलर हीटेड मिलिट्री टेंट है जो कि एक्सट्रीम ठंड की लेवल में आर्मी के लिए तो एक वरदान साबित होते हैं। इसके साथ साथ और भी बहुत सारे इनोवेशंस हैं, जैसे आइस स्तूपास हो गया, और चाइना में बने हुए प्रोडक्ट का बाइकआउट करने से लेकर वाईफाई जैसा इनोवेशंस जो कि लद्दाख में वाईफाई नहीं आ पाता था, इंटरनेट नहीं आ पाता था, वो सारे इनोवेशंस भी सोनम वांगचुक के ही मतलब सिर पर है, इन्हीं के नाम पर है। इन्होंने बहुत सारे मतलब इनोवेशंस किए जो भारत के लिए प्राउड की बात है। होता क्या है, आर्टिकल 370 जो कि जम्मू और कश्मीर में बहुत समय तक था, जिसमें लद्दाख भी इन्वॉल्व था, ठीक है, वो जब हटाया जाता है, उसको रिवोक कर दिया जाता है, तो होता क्या है कि दोनों स्टेट यानी कि कश्मीर और लद्दाख, दोनों के मन में उम्मीदें जागती हैं कि भाई बहुत सारे डेवलपमेंट होगी और अब हम आगे बढ़ेंगे, और उनका सोचना भी जायज था, होता भी यही है। जम्मू और कश्मीर जो है अब थोड़ा सा फ्री होके सोचने लगे, अब वहां के लिए बहुत कुछ सरकार करने वाली है ऐसा सोचने लग गए। हुआ कि तेरह नए प्रोजेक्ट जो है लॉन्च होते हैं कश्मीर में, ब्रिजेस बनाए जाते हैं, एम्स बनाया जाता है, एम्स लॉन्च किया जाता है, बहुत सारे ट्रेन्स जो है, नए नए प्लानिंग्स होती है। और ये देखिए कीरो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, कितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आते हैं और ऐसे तेरह प्रोजेक्ट्स लॉन्च कर दिए जाते हैं, थर्टीन। और कारण क्या है कि हमारा जो कश्मीर है वहाँ ड्राई फ्रूट्स बहुत अच्छा है, आप भी खाते होंगे, और ये शुरू से इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी रहा है, ठीक है। और टूरिज्म भी कश्मीर का बहुत डेवलप रहा है। और कश्मीर को और आगे बढ़ाने में क्या हुआ, वहाँ के लीडर्स, जी हाँ, चाहे वो लीडर आपस में लड़े या किसी और से लड़वाएं, लेकिन हाँ कश्मीर के मुद्दे को लेकर हमेशा सरकार के साथ वो लगे रहते हैं, मुखर रहे हैं, लड़ते भिड़ते रहे हैं कि कश्मीर को कैसे भी करके हमें मतलब एक इम्पोर्टेंस देनी ही पड़ेगी और करना ही पड़ेगा। इसके और ज़्यादा इस चीज़ को बढ़ोतरी करने के लिए क्या हो जाता है, जब ये पूरा मतलब 370 आर्टिकल हटा दिया जाता है तो वहाँ विधानसभा लॉन्च कर दी जाती है। ये विधानसभा कश्मीर में तो बनाई गई, लेकिन लद्दाख में नहीं बनाई गई। और विधानसभा का होना बहुत बड़ी बात होती है। विधानसभा में आपके सारे मुद्दे, आम जनता के मुद्दे मिनिस्टर्स के पास पहुँचती है, मुद्दों के ऊपर चर्चा होती है, नए नए प्रावधान निकाले जाते हैं, सॉल्यूशन निकाले जाते हैं। तो विधानसभा की इंपॉर्टेंस तो बहुत ज़्यादा है। पर ये विधानसभा जो यहाँ पर आती है, कश्मीर को मिलती है, लेकिन लद्दाख को नहीं मिलती है। इसके भी थोड़ा सा ये कारण जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हमारा जो लद्दाख है वो बहुत ही एक कह सकते हैं कि नेचर जो है उसमें बसती है। पूरे भारत का सबसे ब्यूटीफुल जो नेचुरल व्यू है वो हमें लद्दाख में जाके ज़रूर मिलता है। लेकिन जब हम देखते हैं कि कश्मीर के लिए तो विधानसभा है लेकिन लद्दाख के लिए नहीं है, तो सोनम वांगचुक बहुत सारे डिमांड्स करते हुए ये कहते हैं कि भाई सिक्स शेड्यूल लागू किया जाए, स्टेटहुड दे दिया जाए लद्दाख को, क्योंकि अगर स्टेटहुड देंगे तो यहाँ पे भी बढ़ोतरी होगी, यहाँ पे भी विधानसभा बनेगी और डेवलपमेंट होगी। इसी डेवलपमेंट के चलते वहाँ पर डिमांड हो रही है, सिक्स शेड्यूल की मांग हो रही है। अब सिक्स शेड्यूल होता क्या है वो थोड़ा सा समझ लीजिए। सिक्स शेड्यूल जो होता है उसमें डिमांड्स क्या होती है, हमारे देश में ना बहुत सारी जनजातियाँ हैं और ये जनजातियाँ हमारे देश की, हमारे पास्ट की धरोहर है, बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। और उनके रहन सहन के कुछ कुछ नियम हैं, उनके कुछ अपने लॉज हैं, ठीक है। और उन लॉज को बनाए रखना, उन लॉज की इज्जत करना कॉन्स्टिट्यूशन में उनके लिए प्रावधान दिए गए और सिक्स शेड्यूल बनाया गया जिसमें उनकी उनकी जो जितने अधिकार हैं उनकी सुरक्षा की जाए, उनकी रक्षा की जाए। और चूँकि लद्दाख में भी बहुत सारी जनजातियाँ रहती हैं, बहुत सारे अलग अलग जनजातियों के लोग बसते हैं, तो वहाँ पर भी डिमांड की जा रही है कि ठीक है अब हमें स्टेटहुड दे दिया जाए, अब हमें सिक्स शेड्यूल के अंदर लाया जाए, तभी हम डेवलप कर पाएँगे, हमारे यहाँ नौकरियों का प्रावधान तभी बढ़ पाएगा, क्योंकि यहाँ पर अफसरशाही तो है लेकिन स्टेट के लिए या किसी भी चीज का मतलब आम जनता के लिए कोई भी उत्तरदायी नहीं है, मतलब कोई भी आंसरेबल नहीं है। इसकी वजह से वहाँ की जो जनता है, वहाँ के जो लोग हैं, वो अपने लिए खुद अब लड़ने के लिए आगे आ रहे हैं। वहाँ का कुछ भी ऐसा नहीं है कि कोई विधानसभा हो तो वो लड़े और ऐसे लीडर्स हो जो उनकी तरफ से लड़े, तो ऐसा कोई वहाँ पे लीडर नहीं है। जैसे यहाँ ये सारे लीडर्स कश्मीर के लिए लड़ रहे थे, ऐसे लीडर्स वहाँ के लिए नहीं है। तो ये थोड़ा सा मुद्दा बन गया और ये मुद्दा बहुत समय से चलता आ रहा है, चलता आ रहा है और बढ़ता ही चला गया, ठीक है। अब क्या हो रहा है, अब जो लद्दाख की जनता है, लद्दाख की जनता इस चीज से बहुत परेशान हो गई कि हम काफी समय से रिक्वेस्ट कर रहे हैं सेंटर से, लेकिन सेंटर हमारी बात सुन नहीं रहा है और उनका ये मानना कहीं हद तक सही भी है। इसीलिए जो जनता है वो अब एकत्रित हो चुकी है और एकदम अपना एंगर भी दिखा रही है, अपने एंग्विश दिखा रही है और वो गुस्से में है।
ऐसे में सेंटर को बहुत जल्दी उनकी जो सॉल्यूशन है वो करने होंगे, उनकी हेल्प करनी होगी, क्योंकि वो जो डिमांड कर रहे हैं वो अपने स्टेट के लिए कर रहे हैं, वो किसी तरह से भारत से अलग होने की बात नहीं कर रहे, वो भारत को किसी तरह से नीचा दिखाने की बात नहीं कर रहे, वो सिर्फ अपनी स्टेट के लिए लड़ रहे हैं, अपने स्टेट को स्टेटहुड यानी कि एक राज्य का दर्जा प्रदान करने के लिए जो हमारी सेंटर है उससे रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं और बहुत शांतिपूर्व तरीके से ये सारी चीजें चल रही हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, हमें देखना है कि अब हम सेंटर के आदेशों का वेट कर रहे हैं, क्योंकि अब जो लोग हैं वो कहते हैं हमें डेमोक्रेसी दे दो लद्दाख में और हमें स्टेटहुड दे दो, बस यही उनकी डिमांड है। तो देखते हैं हमारा सेंटर का जो नेक्स्ट कदम होगा क्या होगा, वो भी मैं आपके साथ जल्दी ही डिस्कस।